आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं बंगाली वर्जन का question paper MODEL ACTIVITY TASK CLASS 8 परिवेश और भूगोल JANUARY 2022 को। बांग्ला वर्जन के क्वेश्चन पेपर की मदद से ही हिंदी में क्वेश्चन पेपर को रूपांतरित किया गया है। इंग्लिश वर्जन का क्वेश्चन पेपर अवेलेबल नहीं होने के कारण से हिंदी में रूपांतरित करके आपके लिए क्वेश्चन पेपर SK Study POINT SILIGURI लेकर आए हैं। आप अपनी स्क्रीन पर अभी हिंदी वर्जन वाले क्वेश्चन को देख पा रहे हैं। इसको शुरू करने के पहले पहले की तरह फिर से आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप SK Study POINT SILIGURI को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों से शेयर करना इस वीडियो को बिल्कुल नहीं भूलिएगा, क्योंकि इससे उनको हेल्प तो मिलेगी ही, साथ-साथ में एसके स्टडी का फैमिली भी बढ़ता जाएगा और इससे हम लोगों को काफ़ी मनोबल बढ़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं MODEL ACTIVITY TASK CLASS 8 पर्यावरण और भूगोल JANUARY 2022 को। पहला क्वेश्चन दिया गया है, चट्टान के नीचे गुरुमंडल की ऊपरी परत है। तो देखिए एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन दिया गया है। आप अपने बुक का अगर पेज नंबर 4 को देखते हैं तो आपको इसका आंसर मिल जाएगा। 4 और 5 में दिया गया है, तो 5 में इसका आंसर एकदम क्लियरली मेंशन किया गया है, एथेनोसोफियर। ठीक है, आपको कंफ्यूजन आएगा कि क्रस्ट लिखें, किंतु बी नंबर ऑप्शन होगा सही। 2 नंबर में देखिएगा, आपके पास यह डायग्राम दिया गया है और इस डायग्राम की मदद से आपको बताना है विकृतियां को। आप चाहें तो SK Study POINT SILIGURI का 2020 का MODEL ACTIVITY TASK का पार्ट 1 को जाकर देख सकते हैं, तो उसमें पार्ट 1 और पार्ट 2 की मदद से आप इस कंसेप्ट को अच्छी तरह से समझ सकते हैं, डिसकंटिन्यूटी के बारे में, वियुक्ति रेखा के बारे में। तो इसमें सही उत्तर होगा लेहमेन। ठीक है, लेहमेन उसमें बहुत अच्छी तरह से बताया गया, आप जाकर जरूर सुन लीजिएगा अगर वियुक्ति का कंसेप्ट को क्लियर करना चाहते हैं तो। क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, इसमें फिल इन द ब्लैंक्स दिया गया है और इसमें तरंग के बारे में बताया गया है, अर्थक्वेक का। अर्थक्वेक मतलब भूकंप का। तो अगर आप भूकंप के बारे में जानते हैं, समझते हैं, तो आपको इस कंसेप्ट को समझ लेना बहुत ज़रूरी है कि जो तरंग होते हैं भूकंप के, पी एस उसके बाद एल, इस तरह से चलता चलता है। तो पी हो गया प्राइमरी, एस हो गया सेकेंडरी, ठीक है, और एल हो गया लव, ठीक है। इस तरह से जो तरंग है उसके बारे में दिया गया है। आप पहला पार्ट में जब पढ़ते हैं तो एस तरंग तरल या अर्ध तरल माध्यम से प्रवाहित नहीं हो सकता, यह दिया गया है। ठीक है, आप सेकंड चैप्टर में जब भूकंप के बारे में पढ़ेंगे तो और डिटेल्स में आपको इसकी जानकारी मिलेगी। दूसरा देख लीजिए, पृथ्वी के केंद्र के निकट पदार्थ का घनत्व तेरह से चौदह ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर होता है। आप चाहें तो यहाँ पे अधिक लिख सकते हैं या ज़्यादा वर्ड को भी लिख सकते हैं। ठीक है, तीसरा देखिए, तीसरा में फिल इन द ब्लैंक्स का तीसरा में जब आप जाते हैं तो आपके पास में भूपटल और गुरुमंडल के ऊपरी भाग से मिलकर बना है शिलामंडल। तो यह भी पेज नंबर आप पाँच में जाकर देख सकते हैं, पाँच में किताब में आप देख सकते हैं, इसका आंसर दिया गया है। अब सही गलत आपको बताना है, सही है तो सत्य लिखना है और असत्य है तो असत्य लिखना है या गलत लिखना है। इस तरह से क्वेश्चन का रूपांतरण में आप देख लीजिएगा, जैसे दिया गया वैसे आप लिख लीजिएगा। पी तरंगे पृष्ठीय द्रव माध्यम से प्रवाहित होती हैं, तो यह असत्य है। ठीक है, क्योंकि ठोस द्रव इन दोनों माध्यम से प्रवाहित होता है पी तरंगे, इसलिए यह गलत हो गया। केंद्र मंडल या कोर के मुख्य घटक एल्यूमिनियम और सिलिकॉन है, तो यह गलत गलत है, क्योंकि इसमें निकेल और आयरन दोनों होता है, नीफे भी बोलते हैं। ठीक है, सीमा के अपेक्षाकृत भारी होने के कारण सियाल के नीचे स्थित होता है। ठीक है, सही है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर तीन में मैग्मा और लावा के बीच में अंतर स्पष्ट करना है, तो आप ऐसे लिख लीजिएगा ताकि आपका दो नंबर का यह क्वेश्चन दिया गया है आपका टू द पॉइंट हो और फुल मार्क्स मिल पाए। भूगर्भ में स्थित प्रचंड पदार्थ प्रचंड ताप और दबाव के कारण गैस तथा वाष्प उनसे मिलकर तरल अवस्था में परिवर्तित हो जाते हैं, इसे ही मैग्मा कहते हैं। जबकि भूपृष्ठ पर तरल और गर्म मैग्मा के स्राव को लावा कहते हैं। तो मैग्मा धरती से बाहर निकलकर ऊपर में आकर ठंडा हो रहा है तो लावा हो गया। तो भूगर्भ में स्थित उष्ण तरल पदार्थ मैग्मा है, जबकि जमीन से बाहर निकला हुआ ठंडा मैग्मा लावा है। ठीक है, अब नेक्स्ट देखिए अंतर दिया गया है क्रोफे सीमा और नीफे सीमा के बारे में अंतर तैयार करना है आपको। पहला पॉइंट देखिए, क्रोफे सीमा का विस्तार गुरुमंडल या मेंटल के 30 से सात सात सौ किलोमीटर तक है, वहीं गुरुमंडल के 700 से 2900 किलोमीटर तक नीफे सीमा का विस्तार है। ठीक है, यहाँ लिख लीजिएगा, नीफे सीमा का विस्तार 700 से 2900 किलोमीटर तक है। क्रोफे सीमा का उपादान क्रोमियम, लोहा, सिलिकॉन और मैग्नीशियम होता है, जबकि निफेसीमा का उत्पा-, उपादान जो है, अव्यय जो है, निकेल, लोहा, सिलिकॉन और मैग्नीशियम होता है। और इसी कारण से क्रोमियम, लोहा, आयरन, सिलिकॉन, मैग्नीशियम, इसी के हिसाब से C R F E S I M A, ठीक है, क्रोफेसीमा कहा जाता है, ठीक है, क्रोफेसीमा को। और निफेसीमा को निकेल, आयरन या लोहा, सिलिकॉन और मैग्नीशियम की अधिकता होने के कारण से निफेसीमा कहा जाता है। तो देख लीजिए आप स्पेलिंग कहाँ से तैयार किया जा रहा है। ये जो, जो तत्व हैं इन्हीं की मदद से पहला अक्षर या दूसरा अक्षर या फिर इनके संकेत को लेकर ही इनका नाम, नामकरण किया गया है। चार नंबर को देखिएगा, यह आपकी किताब का पाँच नंबर पेज में है। डायग्राम भी हो सके तो मैं दिखा दूंगा, देख लीजिएगा। आप अपनी किताब का पाँच नंबर पेज में देख सकते हैं। भूगर्भ में परिचलन स्रोत की भूमिका बताना है और उसका उल्लेख करना है। भूगर्भ में पदार्थ गलित या नरम प्रकृति के होते हैं। यहाँ दबाव और तापमान की अधिकता के कारण शिला सांद्र, अर्धतरल तथा अर्धठोस अवस्था में पाई जाती हैं। उसी भूगर्भ के ताप में उत्तप्त होकर पदार्थ ऊपर की तरफ आ जाते हैं और ऊपर के पदार्थ जो अपेक्षाकृत अधिक ठंडे और भारी होते हैं नीचे की ओर चले जाते हैं। इस तरह परिचलन स्रोत तैयार होता है। अतः परिचलन स्रोत से भूगर्भ का ताप ऊपर की तरफ आता रहता है। ठीक है, इतना पॉइंट आप लिख लीजिएगा, आपका कंप्लीट आंसर कहलाएगा। अब देखिए पाँच नंबर जो है क्वेश्चन नंबर फाइव मार्क्स का है और यह आपके बुक से ही दिया गया है। तो मैंने क्या किया है, आपके बुक का पेज नंबर सिक्स का ही पेज से लेकर हूबहू ऐसे ही लिख कर तैयार कर दिया है, जिसमें बताया गया है पृथ्वी के आंतरिक भाग की पांच विशेषताओं को उल्लेख कीजिए। आप इन पांच विशेषताओं को लिखने के समय में पॉइंट बैठा लीजिएगा one two three four five करके। तो पहला पॉइंट हो गया पृथ्वी का आंतरिक भाग एक से अधिक स्तरों में विभक्त है। दूसरा, अपेक्षाकृत भारी पदार्थ पृथ्वी के केंद्र की तरफ अवस्थित है। तीसरा, इनकी तुलना में हल्के पदार्थ भूपृष्ठ के आसपास संचित हैं। चौथा पॉइंट, भूपृष्ठ या शिलामंडल के बारे में जितनी जानकारियां प्राप्त हैं उसकी अपेक्षा में गुरुमंडल और केंद्रमंडल के संबंध में विशेष जानकारियां अभी तक प्राप्त नहीं हो सकी हैं। और पांचवा पॉइंट, भूकंप तरंगों की गतिविधि को देखकर पृथ्वी के आंतरिक संरचना के बारे में सही जानकारी प्राप्त की जा सकती है। तो इस प्रकार से उम्मीद कर रहा हूँ आपको SK Study Point Siliguri का CLASS 8 का GEOGRAPHY समझ में आ गया होगा। अगर अभी तक आप SK Study Point Siliguri को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा। लाइक और शेयर करना अपने दोस्तों से बिल्कुल नहीं भूलिएगा। SK Study Point Siliguri के साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।